नमस्कार दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में हम जो equation of motion of a simple pendulum है वो फाइंड करेंगे लैग्रेंजियन जो मेथड है उसको यूज़ करते हुए। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। अब देखिए simple pendulum क्या है। मान लीजिए आपके पास ये कोई रिजिड सपोर्ट है और उससे आपने कोई pendulum है वो बांध रखा है। Pendulum की लेंथ एल है, ये मास एम है। तो ये जब आपने इसको जब कुछ डिस्टर्ब किया तो ये कुछ इस तरह का मोशन करेगा ऐसे। तो मान लीजिए ये तो कोई थीटा एंगल है, ये एंगल है, ये लेंथ एल है, ये मास एम है। अब देखिए क्या होगा, ये simple pendulum आप एग्जांपल कैसे, मान लीजिए ये आपके कमरे की छत है, उससे आपने एक रस्सी बांध रखी है और रस्सी के नीचे आपने कोई गेंद बांध दी और उसको आप यहाँ से यहाँ लेके छोड़ा तो वो इस तरह ही तो मोशन करेगी। अब देखिए यहाँ पर मान लीजिए हमारा जो पोटेंशियल का रेफरेंस पॉइंट है वो है जीरो, और यहाँ यहाँ पर यानी कि पोटेंशियल एनर्जी है वो हमारे पास है जीरो, और जब ये ऐसे मोशन करेगी तो यहाँ पर इसके पास पोटेंशियल एनर्जी होगी, तो ये इसके पास पोटेंशियल एनर्जी। अब देखिए लैग्रेंजियन क्या होता है, लैग्रेंजियन होता है total energy, kinetic energy minus potential energy. और यहाँ पर ये जो मोशन है वो वन डी जो है मोशन है, तो यहाँ पर जो तो काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, काइनेटिक एनर्जी होती है हमारे पास एक बटा दो एम वी स्क्वायर। वी क्या होता है, D x upon D T, या इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं एक्स डॉट, तो एक्स डॉट लिख सकते हैं। तो हम अब आगे देखिए, और पोटेंस ये का हमारे पास काइनेटिक एनर्जी, यहाँ पर टी डिनोट करता है काइनेटिक एनर्जी को, काइनेटिक एनर्जी, और वी है पोटेंशियल एनर्जी, और एल है लैग्रेंजियन। अब देखिए यहाँ पर इसका एक्स कंपोनेंट भी होगा, ये यदि आप एंगल को रिजोल्व करोगे तो ये आएगा एक्स, एक्स क्या होगा, ये थीटा है तो इधर वाला component L sine theta, L cos theta, और ये आएगा एल साइन थीटा, और वाई वाला कंपोनेंट क्या आएगा, ये थीटा है, ये लेंथ एल है, तो वाई इक्वल्स टू तो माइनस में है क्योंकि यहाँ पर ये हमारा जीरो है, एक्स इक्वल टू जीरो, तो नीचे जाएंगे तो माइनस में होगा, माइनस एल कोस थीटा, ये हो गया। अब देखिए हमारी काइनेटिक एनर्जी क्या हो गया, एक बटा दो एम स्क्वायर, यहाँ पर एक्स है और वाई है, तो इसको लिखेंगे हम एक बटा दो एम एक्स डॉट का स्क्वायर प्लस वाई डॉट का स्क्वायर। ये हमारे पास है काइनेटिक एनर्जी। यहाँ पर हमने एक्स की वैल्यू फाइंड कर ली है, तो हमें करने वैल्यू फाइंड करनी है एक्स डॉट की। एक्स डॉट क्या होगा, एक्स डॉट लेंथ चेंज नहीं हो रही है, साइन थीटा जो थीटा वो एंगल चेंज हो रहा है, तो एल का तो एल हो गया, साइन थीटा का इंटीग्रेशन क्या होगा, जो डिफ्रेंशिएट है वो क्या होगा, कोस थीटा, और थीटा का करेंगे तो थीटा डॉट। उसी तरह वाई क्या है, माइनस एल तो कांस्टेंट होगा, कोस का इंटीग्रेशन जो डिफ्रेंशिएट क्या होता है माइनस साइन थीटा, तो यह आ गया साइन थीटा और थीटा का थीटा डॉट। यहाँ पर एक्स डॉट और वाई डॉट है, उसकी वैल्यू को यहाँ पर आप लिख सकते हैं जो हमने काइनेटिक एनर्जी लिखी है वो। तो एक बटा दो एम एक्स की जगह L square cos square theta और थीटा डॉट का square plus L square sine square theta और थीटा डॉट का स्क्वायर। एल स्क्वायर कॉमन लेंगे और थीटा डॉट को कॉमन निकालेंगे तो अंदर क्या बचेगा, cos square theta plus sine square theta. तो यह जगह एक बटा दो एम एल स्क्वायर को हमने कॉमन ले लिया, थीटा डॉट को भी कॉमन ले लिया, और sine square theta plus cos square theta क्या होता है वन। तो ये आ गई हमारे पास काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी की अब देखिए हमें पोटेंशियल एनर्जी फाइंड करनी है। पोटेंशियल एनर्जी के लिए रेफरेंस पॉइंट हमारा ये है, यदि आप इससे ऊपर कैलकुलेट करोगे तो हमारी पोटेंशियल एनर्जी पॉजिटिव होगी और यहाँ पर रेफरेंस पॉइंट से नीचे पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव होगी। तो हम यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर तो पोटेंशियल एनर्जी जीरो है, लेकिन यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी होगी, वो कैसे कैलकुलेट करेंगे। ये लेंथ एल है, एल लेंथ है पूरी टोटल, उसमें से ये कंपोनेंट है एल कोस थीटा, तो है ये पोटेंशियल एनर्जी पॉजिटिव होगी, एल टोटल लेंथ है, उसमें से जो वाई का कंपोनेंट है एल कोस थीटा वो घटा दिया तो ये आ जाएगी आपके पास तो पोटेंशियल एनर्जी, यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी है वो इसके पास वो, तो क्या आ गई एल कॉमन ले लिया तो वन माइनस कोस थीटा, ये आ गई पोटेंशियल एनर्जी। अब देखिए लैग्रेंजियन क्या होता है, लैग्रेंजियन होता है kinetic energy minus potential energy. Kinetic energy क्या है हमारे पास, एक बटा दो M L square theta dot का स्क्वायर और minus L one minus cos theta, ये आ गई आपके पास। तो लैग्रेंजियन क्या है हमारे पास, एक बटा दो M L square theta dot का square minus L one minus cos theta, ये आ गया लैग्रेंजियन। अब हमें equation of motion है वो फाइंड करना है, मोशन ऑफ इक्वेशन। अब देखिए क्या हुआ, आगे हम इसको सोल्व करेंगे। Equation of motion क्या होती है, del upon D T del L upon del X dot, जो जनरलाइज कोऑर्डिनेट है वो del L upon del X equals to zero.
अब यहाँ पर एक्स है, एक्स की जगह यहाँ पर क्या है, थीटा डॉट, तो एक्स क्या होगा, एक्स डॉट क्या होगा, थीटा डॉट। आगे सोल्व कर लिए, d upon d t del upon del theta dot minus del L upon del theta equals to zero, ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर del L upon del theta, इसको कैलकुलेट कर लीजिए, del upon del theta dot, तो यहाँ पर एल में थीटा डॉट की टर्म केवल यही है, तो एम कॉन्स्टेंट है, एल कॉन्स्टेंट है, थीटा डॉट क्या क्या होगा, टू थीटा डॉट और टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपके पास M L square theta dot. इसका उस एक बार फिर से आप इसका अवकलन करोगे तो क्या होगा, del upon del T T, D upon D T del upon del theta dot, ये होगा एम कांस्टेंट है एल कांस्टेंट है, तो थीटा डॉट का थीटा डबल डॉट हो जाएगा, ये स्क्वायर थीटा डबल डॉट। उसके बाद del L upon del theta, क्योंकि ये टर्म भी तो कैलकुलेट करनी है आपको, तो लैग्रेंजियन में आपके पास केवल यहाँ पर थीटा डॉट है, तो माइनस एल वन का जीरो हो गया और साइन माइनस साइन है, कोस थीटा का क्या होता है माइनस साइन थीटा, तो ये हो गया साइन थीटा। इस इन सबको यहाँ पर पुट कर दीजिए इसी इक्वेशन में, तो आपके पास आ गया M L square theta double dot और del del L upon del theta, इसकी जगह माइनस पहले से ही है और एक माइनस ये है, तो ये जगह प्लस एल साइन थीटा, ये आपके पास आ गया। पोटेंशियल एनर्जी में यहाँ पर हमने कुछ एम जी भी होगा, एम पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है एम जी एच, इसलिए यहाँ पर एम जी भी होगा, एम जी, यहाँ पर एम जी भी होगा, तो ये एम जी, यहाँ पर भी एम जी होगा, क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी होती है एम जी एच, हाइट है हमारे पास L minus L cos theta, तो यहाँ पर हमने ये टर्म मिसिंग मिस कर दी, तो हमारे पास क्या हो गया, फिर से लिखेंगे M L square theta double dot, उसके बाद plus M G L sine theta equals to zero, तो एम से एम कैंसिल आउट हो गया, एल स्क्वायर को यहाँ पर ट्रांसफर कर दीजिए, तो theta double dot plus G upon L, एक एल से एल कैंसिल आउट हो जाएगा, sine theta equals to zero, यह आ गया। यदि डिस्प्लेसमेंट जो साइन थीटा है वो स्मॉल है, यानी कि वो थीटा के इक्वल है, तो हम लिख सकते हैं theta double dot plus G upon L theta equals to zero. तो यह equation of motion of a simple pendulum. फिर से बता देते हैं हमने इसमें क्या किया है। आपको simple pendulum गिवन था, ये ये आपके मान लीजिए कमरे की रूफ है, आपने उससे एक रस्सी बांध के नीचे गेंद लटका रखी है, फिर उसने आपने आपको आपने उसको थोड़ा जो सिस्टम उसको डिस्टर्ब कर दिया तो ये ऑसिलेट करेगा। ये एंगल थीटा है, ये एंगल यहाँ पर हमने रेफरेंस ले, जो रेफरेंस पॉइंट है वो ले लिया पोटेंशियल एनर्जी का, यानी कि ऊपर पॉजिटिव होगी और नीचे नेगेटिव होगी। पोटेंशियल एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी होती है हमारी M G H H height, ये ये हाइट हमें ये हाइट चाहिए एम जी एच के लिए। टोटल लेंथ एल है, एल में से यदि हमने ये घटा दी तो आ गए हमारे पास पोटेंशियल एनर्जी, यानी कि M G total length L थी, एल में से माइनस एल यानी कि ये कंपोनेंट घटा दिया एल का इतना, तो यहाँ पर M G L minus M G L one minus cos theta, ये आ गई पोटेंशियल एनर्जी। और काइनेटिक एनर्जी को क्या होती है, एक बटा दो एम वी स्क्वायर, वी को हम लिख सकते हैं D X upon D T, यानी कि एक्स डॉट और एक्स, ये पर यहाँ पर एक्स भी है और वाई भी है, तो एक बटा दो एम एक्स डॉट का स्क्वायर प्लस वाई डॉट का स्क्वायर, एक्स डॉट और वाई डॉट की यहाँ पर वैल्यू हमने इसको जो एंगल है उसको रिजोल्व किया तो एक्स की वैल्यू आई L cos L sine theta Y की आई माइनस एल कोस थीटा, और जब एक्स डॉट और वाई डॉट के, के जो कैलकुलेट किया तो यह हमारे पास, हमने इन सभी की वैल्यू यहाँ पर रख दी तो यह आ गई हमारे पास काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी आ गई, पोटेंशियल एनर्जी आ गई, जो लैग्रेंजियन होता है वो तो है टी माइनस वी, तो यहाँ पर टी की वैल्यू रख दी, ये हमारे पास वी की वैल्यू है। इसके बाद हमने ये लैग्रेंजियन फाइंड कर लिया। Equation of motion D upon D T del upon del X dot minus del upon del X equals to zero, यहाँ पर एक्स डॉट की जगह है थीटा डॉट, तो हमने ये कैलकुलेट किया और इसको रखा, तो ये हमारा लास्ट एक्सप्रेशन आ गया थीटा डबल डॉट। यदि एंगल स्मॉल है तो theta double dot plus G theta upon L equals to zero, यह है equation of motion of a simple pendulum, equation of motion. तो होप करते हैं आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलना। So thank you for watching this video. और इससे अगले वीडियो में हम कवर करेंगे जो simple pendulum है उसके लिए हैमिल्टोनियन कैसे लिखा जाता है, Hamilton equation of motion for a simple pendulum. तो होप करते हैं आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। So thank you for watching this video.